आर्थिक विकास की समज कक्षा दस के लिए सामाजिक विज्ञान की ध्वनी पाठ्थे पुस्तक प्रिष्ट संख्या 1 अध्याय 1 विकास शिक्षक के लिए निर्देश विकास के कई पहलू हैं इस अध्याय का उद्देश्य विद्ध्यार्थियों को यही विचार समझाना है। उनके लिए यह समझना आवश्यक है कि लोगों की विकास के बारे में अलग-अलग धारणाएं हैं और ऐसे उपाएं हैं जिनके द्वारा हम विकास के सामोहिक सूचकांकों को जान सकते हैं। इसके लिए हमने ऐसी स्थितियों का प्रयोग किया है जिन पर वे सहज बुद्धी से प्रतिक्रिया दिखा सकते हैं। हमने ऐसे विशलेशन भी दिये हैं, जिनकी प्रकृती ज्यादा जटिल और ब्रिहत है। दूसरा प्रश्णी यह है कि देशों और राजियों की तुलना कुछ चयनित विकास सूचकांकों के आधार पर कैसे की जा सकती है। इस अध्याय में विद्यार्थी इसका अध्ययन करेंगे। आर्थिक विकास को मापा जा सकता है और आए इसे मापने की एक विधी है। यद्यपी आए के द्वारा विकास मापने की विधी उप्योगी है, इसके कुछ दोश भी है। इसलिए हमें जीवन की गुणवत्ता और पर्यावरण की धारणियता जैसे नए सूचकांकों का प्रयोग करने की आवशकता है। आपके लिए यह अपेक्षा करना आवशक है कि विध्यार्थी उप्योग्त विशे पर कक्षा में सक्रिये प्रतिक्रिया दिखाईं। इस विशे पर विध्यार्थियों की राय में काफी अंतर हो सकता है और इस पर विवाद होना भी संभव है। विध्यार्थियों को अपने अपने द्रिश्टिकोंड रखने दीजिए। हर खंड के अंत में कुछ प्रश्न और क्रिया कलाप दिये गए हैं। इनका दुहरा उदेश्य है। पहला, वे इस भाग में चर्चित विचारों को संक्षेप में बताते हैं। और दूसरा, वे विध्यार्थियों को वास्तविक जीवन परिस्थितियों के निकट लाकर इन विश्यों को बेहितर तरीके से समझने के योग्य बनाते हैं। प्रिश्ट संख्या दो इस अध्याय में कुछ शब्दों का प्रियोक किया गया है, जिनका स्पष्टिकरण आवश्चक है। जैसे की प्रतिव्यक्ति आय, साक्षर्ता दर, शिशु मृत्यु दर, उपस्थिती दर, जीवन प्रत्याशा, सकल नामांकन, अनुपात और मानव विकास सूचकांक। इन शब्दों से संबंधित आकड़े दिये गए हैं, तथा इन्हें पूर्ण रूप से समझने के लिए इनका विस्तार से अध्यायन आवश्चक है। आपको क्रैशक्ती समता की अवधारणा को भी स्पष्ट करना होगा, जिसका तालिका 1.6 में प्रतिव्यक्ति आय की गणना के लिए प्रयोग किया गया है। यह अवश्चक है कि इन शब्दों का प्रयोग चर्चा में साहेता के लिए किया जाए, ना कि उनको कंठस्त कराने के लिए। रिपोर्टों से लिए गए हैं। यह रिपोर्टें हर वर्ष प्रकाशित की जाती हैं। यदि आपके विद्याले के पुस्तकाले में यह रिपोर्ट हैं, तो इन्हें देखना अच्छा होगा। अगर नहीं, तो आप इन संस्थानों की वेब साइट पर जा सकते हैं। www.undp.org www.worldbank.org आंकडे भारतिय रिजर्व बैंक की हैंडबुक आफ स्टैटिक्स on Indian Economy में भी उपलब्ध हैं। इनके लिए आप www.rbi.org वेब साइट पर भी जा सकते हैं। ऑच हैं। झाल स्टैटिंते हैं। झाल झाल